जो ए प्लास्टिक एनीमिया के पेशेंट हैं, जिनको बार बार रक्त चढ़ाना पड़ता है, उनके लिए भी यह एक अद्भुत और अद्वितीय औषधि है। यह आप प्रयोग कर सकते हैं स्वयं और करा सकते हैं। यदि आप नियमित रूप से इसकी इतनी सी डंडी को, इसको ऐसे भी चाप भी सकते हैं आप, हालांकि थोड़ी सी ये कड़वी होती है, उसको आप खा भी सकते हैं। तो इतनी सी इस डंठल को यदि आप सुबह पानी में कूट करके, फिर इस एक गिलास पानी हाथ से मसल करके छान करके यदि आप पीते हैं तो वो आपके लिए अत्यंत लाभकारी है। इससे कभी भी आपको रक्त संबंधी कोई विकार नहीं होगा, बॉडी के जो टॉक्सिन्स हैं वो निकल जाएंगे, कभी ज़िंदगी में बुखार का सामना नहीं करना होगा आपको, ये बहुत लाभकारी होगा। तो इसका आप प्रयोग प्रतिदिन प्रातःकाल इसको कर सकते हैं। या फिर आप गिलोय को घर में लगा लीजिए, ये कहीं भी चढ़ जाती है, ये बेचारी अमृता ही नहीं, ये हमारी मित्र भी है। ये लता कहीं भी चढ़ जाती है, कहीं भी पैदा हो जाती है। नीचे ज़मीन में आप गमले में इसकी जड़ को लगा दें और फिर आप घर में कहीं पर भी लॉन में भी चढ़ा दें, क्योंकि इसकी जो पत्तियां हैं बड़ी हरी भरी है, देखने में बहुत अच्छी लगती है। हालांकि सर्दी में यह पतझड़ हो जाता है इसका, इसके पत्तियां जो है झड़ जाती हैं, कोई बात नहीं, फिर भी ये देखने में बहुत बहुत अच्छी लगती है। तो आप इस लता को घर में लगाइए और प्रतिदिन छोटे-छोटे टुकड़े सुबह उठ करके चबा करके इसको आप खाइए। आपको मुख की शुद्धि, पेट की बीमारी की समाप्ति और बहुत सारे असाध्य रोगों से मुक्ति।